So hello everybody, welcome back to our YouTube channel. My dear student friends, दस हज़ार रुपया दीदी के तरफ से आप लोग सभी को, जो लोग वेस्ट बंगाल में पढ़ते हैं उन लोगों को मोबाइल फ़ोन खरीदने के लिए दिया जाएगा। ये नोटिस मैंने पहले ही अपलोड कर दिया है। बट दोस्तों कुछ सवाल आप लोगों के मन में है जो आपको कंफ्यूज कर रहे हैं। पहला सवाल कि क्या ये पैसा सबको मिलेगा? दूसरा सवाल कि ये प्राइवेट स्कूल वालों को मिलेगा कि नहीं मिलेगा? तीसरा सवाल, ये टेन को मिलेगा, इलेवन को मिलेगा या ट्वेल्व को मिलेगा? चौथा सवाल, पैसा कब मिलेगा? और पांचवा सवाल, पैसा कैसे मिलेगा? तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं। मेरे पास एक ऑफिशियल नोटिस है जो आपको मेरे स्क्रीन पर दिखता होगा, ये तो मैं आपको पढ़ के सुनाऊंगा। उससे पहले मैं आपके सारे सवालों का एक एक करके जवाब देता हूँ। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको क्लैरिफाई कर दूं कि ये पैसा सिर्फ और सिर्फ क्लास ट्वेल्व एकेडमिक सेशन 21-22 के स्टूडेंट्स के लिए, मतलब जो बच्चे इस साल क्लास ट्वेल्व में हैं उनके लिए ही ये पैसा है। जो लोग ट्वेल्व दिए हैं उनके लिए नहीं है, जो लोग कॉलेज में चले गए उनके लिए नहीं है, जो लोग टेन में हैं उनके लिए नहीं है। ये पैसा उनके लिए है जो इस बार क्लास ट्वेल्व में है। सो বন্ধুরা, যদি তোমরা ক্লাস টুয়েলভে আছো তাহলে তুমি এই বেনিফিটটা নিতে পারবে। ठीक है बाबू? अच्छा, पहला सवाल क्लियर हो गया। तो ये किसके लिए भाई? क्लास ट्वेल्व के लिए। सवाल नंबर दो, सवाल नंबर दो, किस स्कूल के लिए? Private school, government school. देखो मैं आपको क्लियरली बता दूं कि गवर्नमेंट सब इस गवर्नमेंट जो है ना वो प्राइवेट स्कूल और गवर्नमेंट स्कूल में बाइफर्केट नहीं किया है। गवर्नमेंट सारे वेस्ट बंगाल बोर्ड के स्टूडेंट्स को ये बेनिफिट देगा। गवर्नमेंट सारे वेस्ट बंगाल बोर्ड के स्टूडेंट्स को ये बेनिफिट देगा। बट एक प्रॉब्लम है, आपके स्कूल का इश्यूज हो सकता है कि आपका स्कूल शायद आपको ना दे। अगर आपका स्कूल प्योर प्राइवेट स्कूल हुआ तो शायद वो अपने बच्चों को ना दे, क्योंकि लास्ट ईयर भी कुछ प्राइवेट स्कूल्स ऐसे हैं जिन्होंने अपने बच्चों को नहीं दिया था। बट ऐसा नहीं है, बहुत सारे प्राइवेट स्कूल वाले देते भी हैं। तो आप अपने स्कूल से जल्दी से जल्दी कांटेक्ट करिए अगर आपके स्कूल में ये फॉर्म के रिलेटेड कोई बात नहीं हुआ है तो। क्लियर हो गया भाई? तीसरा सवाल ये है, पैसा कब मिलेगा? दोस्तों पाँच जुलाई, जैसा कि आपको मेरे स्क्रीन पर दिखता होगा, पाँच जुलाई तक आपका बैंक डिटेल्स अपडेट करने के लिए, डिटेल्स को कलेक्ट करने के लिए ऑर्डर दिया गया है। तो पाँच जुलाई तक डिटेल्स और डेटा कलेक्ट करना है, उसको अपडेट करना है सारे हेड ऑफ the institutions को। दोस्तों ये मेरा रिक्वेस्ट है आप लोग सभी से, अप्लाई कैसे करें? अब सवाल है कि भैया अप्लाई कैसे करें? सो my dear student, अपने अपने स्कूल से कॉन्टैक्ट करेंगे, आपके स्कूल से एक फॉर्म दिया जाएगा, वो फॉर्म को प्रॉपरली फिलअप करेंगे, बैंक डिटेल्स को बढ़िया से पढ़ करके देना। कंफ्यूजन हो तो अपने भाई को व्हाट्सएप पे मैसेज कर लेना, हमको मैसेज कर लेना, हम आपको बता देंगे, गाइड कर देंगे। मेरा नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। फॉर्म को अच्छे से भरना और भरने के बाद भरने के बाद आप अपने हेड ऑफ द इंस्टीट्यूशंस को अप्लाई करेंगे, अपने स्कूल को अप्लाई करेंगे। अगर आपके स्कूल में फॉर्म से रिलेटेड कोई बात नहीं हो रहा तो प्लीज़ जल्दी से जल्दी अपने स्कूल से कांटेक्ट करिए, स्कूल वालों से बात करिए कि क्यों ऐसा हो रहा है। हाँ, मैं आपको बता दूं, अगर आपके स्कूल का अपना बोर्ड नहीं है तो I hope आपको पैसा नहीं मिलेगा। अगर आपके स्कूल का अपना बोर्ड नहीं है, जैसे होता है ना बहुत सारे स्कूल जिनका अपना बोर्ड नहीं है, तो उन लोगों को यह बेनिफिट नहीं दिया जाएगा, क्योंकि आपका स्कूल जो है वो किसी बड़े स्कूल के अंदर में एफिलिएटेड है, तो शायद आपके स्कूल को ये बेनिफिट ना मिले। दोस्तों, 5 जुलाई तक लास्ट डेट है उसको वेरीफाई करने का। और मैं आपको और एक बात बता दूं, अगर आपका अपना बैंक डिटेल ना हो तो मम्मी या पापा और किसी का मत देना, मम्मी और पापा का डिटेल्स, बैंक डिटेल्स अच्छे से फिलअप करके देना, जिससे कोई कंफ्यूजन ना रहे, कोई डाउट ना रहे, ठीक है भाई। और देखो भाई, जो भी डिटेल्स डालना अच्छे से पढ़ के डालना, और कहीं भी कंफ्यूजन हो तो मुझे एक बार मैसेज करके पूछ लेना मेरे से आप, ठीक है बच्चे लोग। सो गाइज I hope आपके सारे सवालों के जवाब मैंने दे दिया है। तो ये क्लास 12 के बच्चों के लिए है, एग्जिस्टिंग सेशन के लिए है, 5 जुलाई तक लास्ट डेट है। सारा अपडेट मैंने आपको दे दिया, जैसे ही कोई अगला अपडेट आएगा मैं आपको दूंगा। तब तक शेयर जरूर करना प्लीज़, क्योंकि आप लोग जो शेयर करते हो ना वो मोटिवेट करता है, और सब्सक्राइब भी करिए, ठीक है। मैं अपने चैनल पर आपको पढ़ाऊंगा भी, सिखाऊंगा भी और हेल्प भी करूंगा।